नमस्कार दोस्तों, रेलबे का एलपी का 5600 से ज़्यादा विकिंसी का एक नोटिफिकेशन काफी वाइरल हो रहा है, तो थोड़ा समझते हैं कि इसमें क्या है, क्या इसकी सच्चाई है, क्योंकि हर चीज बड़ी प्रॉपर लिखी हुई है, जनवरी 2024 का नोटिफिकेशन, 20 जनवरी से फॉर्म बनना स्टार्ट, 19 फरवरी इसकी लास्ट डेट है, 5696 पोस्त है, तो देखें थोड़ा सा मैं आपको शॉर्ट में एकदम एक्कुरेट बताता हूँ, बेटर तो तभी होता है जब कोई चीज ओफिशिली वेबसाइट पर उपलब्द हो, पर जिस प्रक प्रकारी निउस्पेपर होते हैं, तो बेसिकली ये नेक्स्ट वीक का, 20 जनवरी से 26 जनवरी का, ये आपका रोजगार समाचार का पेपर है, जिसमें ये आएगा, यानि आप कल या परसो जब ये पेपर अवेलेबल होगा, तब इसको हम उसमें देख पाएंगे, तो आप जब इसको देखते हो, क्योंकि इस प्रकार का पूरा फुल पेज एक एड है, जो रेलवे की जॉप का है, ये ऐसा पूरा सब लिखा हुआ है, इसमें बहुत प्रॉपर, और यहां अगर आप सबसे उपर देखेंगे, तो employmentnews.government.in page number 13 पर ये मिलेगा, तो इसको देखने क के बाद मुझे काफी उम्मीद है कि ये real, viral नहीं है, real notice है, और real notification है, viral जरूर है, लेकिन सच्चाई के होने के बहुत अत्तक chances है, और यहां सब लिखा हुआ है, vacancies है, qualifications है, है न, क्या क्या आपको चाहिए, reservation की जानकरी है, age की, form भरने की, और जहां जहां पे भी आपके रह प्रकार की कोई घडबर नहीं निकाल पाया है, और जैसा मैंने कहा, कि इसके सही होने के काफी chances है, बट इस्टिल suggestion मेरा ही रहेगा, कि हम पहले real और official notification का इंतजार करे, कल जब रोजगार समाचार employment newspaper पबलिश होगा, अगर उसमें आ जाता है, तो फिर तो कोई संदे ही नही जाएगा, तब हम ज्यादा authentic और better इसको समझ पाएंगे, मैं आपको बस brief कर देता हूँ कि इसमें क्या-क्या चीज़ें हैं, बाकी जब real और official notification आएगा, तब मैं आपको detailed जान करी दूँगा, ALP मतलब आपको पता ही होगा कि assistant locopilot, यानि जो train चलाता है, train का जो driver होता है, उसको पाइलेट बोलते हैं, लोको पाइलेट, और उसका जो assistant होता है, उसको हम कहते हैं assistant locopilot, और यहाँ पर देखिए, सबसे पहले समझें, तो 20 जनवरी 2024 इसकी form बरने की start date है, 19 फरवरी last है, टोटल 5,696, यानि लगभक 5700 पद हैं, जो काफी कम हैं, क्योंकि 4500 साल से बिद्ध्यारती इंतजार कर रहे हैं, पदों की संख्या कम है, क्योंकि नहीं कुछ तो लगभक 10-15,000 से ज़्यादा पदों की उम्मीद सारे बिद्ध्यारती कर रहे थे, but still let's see कि original notification आने पर या बाद में कितनी post में changes आता है, और आपको पता ही है कि ये basically technical knowledge वाले students के लिए जिनका कोई technical background रहा है, जैसे 10th के बाद आपने ITI किया है, 10th के बाद आपने diploma लिया हुआ है, या 12th के साथ आपका diploma है, या फिर आप समझिये कि जो engineering background के हैं, हम बात करें अगर mechanical की और बहुत सा वाले वो नहीं कर सकते हैं, तो electrical हो गया, electronics हो गया, उस stream के विध्यारती इसके लिए apply कर सकते हैं, तो वही सब यहाँ पर पूरा लिखा हुआ है, कि आपका एक तो इसमें थोड़ा सा ही छोटे अक्षरों में तो उतना clear नहीं दिख रहा है, बाकि आप देखेंगे तो mechanic, mechanic radio and TB, इसके अलाब मेकेनिक, motor vehicle, wireman, fitter, trader, यह सारे जो होते हैं, तो इस प्रकार की चीज इसके अंदर आई हुई है, और यहाँ पर officially भी काफी अच्छे से चीजे लिखी हुई है, तो लगभग उमीद है कि यह notification सत्य है, सही है, बट इस्टिल कल यह सारी चीजे clear हो जाएंग अगर वो आता है, तो मैं फिर से आपको वीडियो बना कर इसके information दे दूँगा, तो फिलाल इस वीडियो में इतना ही, thank you, जय हिंद